Hi guys, welcome to my YouTube channel. आज मैं बनाई हूँ बच्चों की फेवरेट स्नैक्स, जो हर दिन छोटे छोटे भूख बच्चों को शाम को टाइम पर लगती है तो बच्चे बोलते हैं कुछ बाहर से लेके ला आए और खाए, लेकिन बाहर से रोज़ खाना सेहत के लिए अच्छी नहीं है। इसके लिए आसान तरीके से घर में ही आलू और चीज़ का स्नैक्स मैंने बनाई हूँ। बहुत ही यम्मी और टेस्टी है। देखो, चीज़ ऐसे ही आलू को स्नैक्स को तोड़ दो तो अंदर से चीज़ मेल्ट हुआ मिलेगी, तो बहुत ही टेस्टी और यम्मी लगती है और बच्चों को भी खाने के लिए भी बहुत ही टेस्टी लगती है। ऐसे बना के और स्टिक लगा के बच्चों को दे दो तो खुश होके वो खा जाएंगे दोस्तों के संग मिलके। और मेरी रेसिपी अगर अच्छी लगती होगी एक लाइक ज़रूर कर देना फ्रेंड्स। और मेरे चैनल में कोई नए से जुड़ रहे हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर कर देना, क्योंकि ऐसे ही नए नए वीडियोस हम शेयर करेंगे तो आपको देखने के लिए मिलेगी और हमको भी हेल्पफुल होगी। और मेरे लड़का ने खा लिया, ये बहुत ही टेस्टी और यम्मी है, बोलता है ऐसे रोज़ बनाओ बोलता है। इसके लिए मैं कैसे बनाई हूँ वो आपको मैं आज शेयर करूँगी। और ये बनाने के लिए मैंने ले ली हूँ आलू 500 ग्राम, वो भी एक कुकर में पानी ऐड करके छिलका निकाल के उसको उबाल दूँगी। वो भी दो सीटी आ जाएगा तो उसको बंद कर देंगे, क्योंकि घर में ही रखे हुए चीज़ों से आसान से ये नाश्ता बन के तैयार होती है। और बच्चों को घर में ही कुछ बना के दे दो तो बहुत ही अच्छा है। रोज़े रोज़े बाहर से खाओ तो सेहत के लिए भी अच्छा नहीं है, वो भी तली भुली खाना। तो आलू उबल गया था, मैंने उसको ठंडा करके एक बाउल में ले ली हूँ और उसको फोगी के सहारे उसको धीरे धीरे करके उसको मसल देंगे। उसका अच्छी तरह से मसल के उसमें प्याज मसाले मिक्स करके बनाएंगे। तो ये गुठलियाँ रहना नहीं चाहिए, अच्छे तरह उसको मसल के गर्म रहते ही फोगी के सहारे मसल दे तो वो अच्छे तरह से मसल जाते हैं। और ये मसाला हो गया। अभी इसके अंदर हम सारे मसाले ऐड करेंगे। तो मैंने बड़े से एक प्याज को छोटे छोटे टुकड़े में कट करके रखी थी, इसके अंदर ऐड कर दी हूँ। और थोड़ी सी लहसुन कुटी हुई ऐड कर दी हूँ। और कुट एक चम्मच तीखी मिर्ची और एक चम्मच हल्दी पाउडर और एक चम्मच गरम मसाला पाउडर और नमक स्वाद अनुसार और थोड़ी सी काला नमक डाल दी हूँ, क्योंकि काला नमक से स्वाद और बढ़ जाती है। और कॉर्नफ्लावर पाउडर मैंने ऐड कर दी। और आपके पास कॉर्नफ्लावर नहीं है तो चावल के आटा भी यूज़ कर सकते हो। तो सबको एक साथ लेके हम मिक्स करके आटा के डो प्रोसेस जैसा करके रखेंगे। तो अभी ये सारा मसाला हो गया और उसको साइड कर देते हैं। फिर हाथ साफ करके उसको दोनों हाथ तौली में मैंने तेल थोड़ी सी ले ली हूँ और उसको गोल गोल करके थोड़े थोड़े पोषण लेके उसको गोल गोल शेप देंगे। तो गोल गोल शेप देंगे तो उसके अंदर मैंने चीज़ को कटा हुआ छोटे छोटे टुकड़े वाला चीज़ भी मिलती है बाज़ार में, लेकिन मेरे पास बड़ा सा चीज़ थी तो उसको मैंने छोटे छोटे पीस में कट करके रख चुकी हूँ। तो वही कटा हुआ पीस को इसके अंदर एक एक करके ऐड करेंगे। और इसी टाइप का आप पनीर भी डाल के बना सकते हो, पनीर से भी और भी अच्छी लगती है, क्योंकि चीज़ दे दो तो बच्चों को बर्गर पिज़्ज़ा का फ्लेवर मिल जाती है। तो अंदर चीज़ ऐड करके मैंने उसको फिर उसको गोल गोल करके राउंड शेप करके और सब खाली भी ऐसे भी तल सकते हो, लेकिन मेरे पास सफ़ेद तिल थी तो सफ़ेद तिल के अंदर चारों तरफ मैंने कोटिंग कर दी तो उसका testy और दोगुना हो जाएगी। इसी टाइप का ही मैंने सारे गोल गोल करके सारे आलू को टिक्की जैसा बना के राउंड शेप में रखेंगे, जो उसको फिर तेल में फ्राई करेंगे। ऐसे ही मैंने दूसरा भी अंदर ही स्टफिंग में चीज़ रखती हूँ और ये गरम तेल में जब फ्राई हो जाएगी ना तो चीज़ अंदर से मेल्ट हुआ निकलेगी। तो बच्चे खाने के लिए ना पिज़्ज़ा ना बर्गर सब भूल जाएंगे, रोज़ यही बनाओ बोलेंगे। तो इसके लिए मैंने ऐसे ही सारा बना दी, लेकिन आधी बनाई हूँ क्योंकि मेरे लड़का को जल्दी था नाश्ता करने के लिए। इसके लिए मैंने आधा ऐसे ही बना के फ्राई कर ली हूँ और आधा को फ्राई करते करते ऐसे ही बनाई देंगे। तो अभी तेल गरम हो चुकी थी, मैंने उसमें डाल दी हूँ। लो टू मीडियम फ्लेम में उसको फ्राई करना है और धीरे धीरे करके ऊपर नीचे करके पाँच मिनट तक उसको फ्राई करना है गोल्डन ब्राउन होने तक। जैसे गोल्डन ब्राउन हो जाएगी तो उसको हम प्लेट में निकाल देंगे। लग रहा है ना एकदम क्रंची क्रंची और कड़क कड़क जैसा, रेस्टोरेंट बनाने जैसा ऐसे ही स्नैक्स लग रही है, एकदम स्वादिष्ट स्नैक्स है। और जो आधा था वो भी इसके अंदर ऐड करके अब सबको फ्राई करके निकाल देंगे।
और तिल से फ्राई करो तो testy तो आती है, लेकिन आधा तिल तेल के अंदर चला जाता है। इसके लिए खाली भी आप चाहो तो फ्राई कर सकते हो, लेकिन बहुत ही testy है। एक बार ऐसे ही बना के ट्राई करने का, घर में बड़े हो या बच्चे खाएंगे तो बहुत ही यम्मी लग रही है। बाज़ार से लाना भूल ही जाओगे। अभी ये बन के मेरी रेडी हो गई और गर्मा गर्म इसे सर्व करेंगे हम। देखो बन के रेडी हो गया, ऊपर से एकदम कड़क सी क्रंची क्रंची और अंदर से एकदम मेल्ट हुआ चीज़ नरम सा निकलेगी। बहुत ही testy और यम्मी है। मेरे रेसिपी अगर अच्छी लगती होगी तो एक कमेंट तो ज़रूर बनती है और एक लाइक तो ज़रूर बनती है। देखो कितना यम्मी लग रहा है। बच्चे बर्गर खाने के लिए बोलते हैं चीज़ के संग, तो घर में ऐसे चीज़ डाल के आलू की टिक्की जैसा फ्राई कर दो स्नैक्स जैसा, तो बहुत ही testy है। और ये मेरे रेसिपी बन के रेडी हो गया। और मेरे रेसिपी अच्छी लगती होगा तो लाइक शेयर कमेंट ज़रूर करना। मेरे चैनल में नहीं हो तो सब्सक्राइब ज़रूर करना और मेरे बेल आइकन को प्रेस करना, जो दूसरी वीडियो अपलोड करूँ तो आपको मिले। और हम चलते हैं अभी इसको खाने के लिए। मैं मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में। Bye friends.